हेलो दोस्तों, मैं सुबह कुमार। दोस्तों सिक्सटी फिफ्थ बीपीएससी के अंतर्गत जो forty days answer writing group चल रहा है दोस्तों, उसका टेस्ट नंबर ट्वेंटी वन था दोस्तों। ये जो क्वेश्चन था दोस्तों, सुदूर संवेदन या रिमोट सेंसिंग जिसको कहते हैं, इसके बारे में बताना था। इसके सिद्धांत को स्पष्ट करें और ISRO द्वारा किए गए उपाय का विवरण दें और जो GIS तथा प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में इसकी उपयोगिता को बताएं। क्वेश्चन दोस्तों, रिमोट सेंसिंग क्या है, रिमोट सेंसिंग से रिलेटेड ISRO के द्वारा क्या प्रयास किए गए हैं, फिर है जो इसको जो प्राकृतिक संसाधन में इसकी क्या भूमिका है और इसकी उपयोगिता का इसके प्रबंधन को बताना है। दोस्तों सबसे पहले आपको रिमोट सेंसिंग के बारे में बताना है कि दोस्तों किसी भी बिना फिजिकल कनेक्टिविटी के जो जिस तकनीक द्वारा हम है जो सूचना का प्राप्त करते हैं उस तकनीक को है जो हम क्या कहते हैं, सुदूर संवेदी या रिमोट सेंसिंग कहते हैं। ये सैटेलाइट बेस्ड इंफॉर्मेशन होता है दोस्तों। इसमें क्या होता है कि जो भी ऑर्बिट में, जैसे अर्थ के ऑर्बिट में जो चक्कर लगा रहा है वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन, जैसे मान लीजिए कहीं से है तो हैदराबाद में इसका प्रोसेसिंग सेंटर है, वहाँ से है जो हैदराबाद को भेजा, हैदराबाद से है जिस सेंटर को भेजना है, जैसे मान बाढ़ के मौसम विभाग को भेजना है, मिनरल्स विभाग को भेजना है, माने सेफ्टी विभाग को भेजना है, ट्रैफिक विभाग को भेजना है, उसके बाद वहाँ से प्रोसेस होके हो, से जो डेटा है वो है जो वहाँ पर पहुँच पहुँच जाता है। तो ऑर्बिट से ऑर्बिट से हैदराबाद और हैदराबाद से प्रोसेसिंग होके जहाँ पर जाना होता है वहाँ पर उसको है जो सेंड कर देता है। तो ये कुछ इसकी तकनीक भी दी है, एक फिगर है जो इसको बना दीजिएगा तो आपको है जो बहुत अच्छा होगा। इस फिगर बनाइएगा तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा वहाँ पर। दूसरी चीज़ की दोस्तों, इसका जो मेन कार्य क्या है, इसका काम है कैप्चरिंग करना, स्टोर करना, मैनेजमेंट करना, प्रोसेसिंग करना और फिर एनालिसिस करना। ये इसका मेन फंडा है दोस्तों। इस पूरा प्रक्रम में यही इसका मेन फंडा और इस चीज़ को आपको लिखना है। इसके बाद दोस्तों जो ISRO द्वारा जो किए गए प्रयास है, I R N S S A, Cartosat two, two E V, two F, फिर आए जो नवीन उपग्रह जो है उसका वो है जो आप है जो इसके बारे में रीसेट वन, ये सब चीज़ है जो आपको उसमें लिखना है। और फिर है जो इसके विभिन्न क्षेत्र में, जैसे है कि आपदा प्रबंधन में, जैसे मान लीजिए सूखा, बाढ़, चक्रवात, तूफान, सुनामी, ज्वालामुखी, ये सब चीज़ से रिलेटेड है। इंफ्रास्ट्रक्चर में रोड, रेल लिंक, जैसे मान लीजिए border B R O, B R O जानते हैं ना, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन उन्नीस सौ साठ में जो हुआ था। अब मान लीजिए बॉर्डर पे बनाना, अभी हाल फिलहाल में लिपुलेख दर्रा के पास है जो कैलाश में मानसरोवर जाने के लिए बनाया, तो वो सब चीज़ का जो निगरानी करने के लिए ये सब चीज़ उपकरण की बहुत ज़रूरी है। तो इसके आप है जो बंदरगाह की बात कर गए, रक्षा के क्षेत्र में बात कर गए, आतंकवाद को, आतंकवाद से निपटने के लिए भी उसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए भी इससे कर सकते हैं। मत्स्य पालन, खनिज संसाधन में कहाँ कितना है, कितना वॉल्यूम में है, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर है वहाँ, कि, कि किस प्रकार की है, वो सब चीज़ है जिसके माध्यम से पता लगा सकते हैं। कृषि में आप जानते हैं दोस्तों, उत्पादन हो गया, उसका प्रकार हो गया, बंजर भूमि कितना है, प्रबंधन उसका हो गया, जलवायु के अनुसार कृषि है, मृदा की उर्वरता, इस सब मामले में आप है जो इसको लिख सकते हैं। वन की स्थिति आप जानते हैं, वन रिपोर्ट अभी आया है तो वन रिपोर्ट अभी इसी के माध्यम से जो किया गया। मान लीजिए कि अभी बहुत सारे चीज़ है जो बाघ रिपोर्ट्स, तो बाघ रिपोर्ट्स यही सब, ये सब GIS सिस्टम के माध्यम से ही है जो हम चिप्स जो यूज करते हैं उससे जो इन्फॉर्मेशन उसको गैदर करते हैं, गैदर करने के बाद है जो पता चलता है कितना है। अभी, अभी हाल फिलहाल में जो सुंदरबन में 96 हो गया है बाघों की संख्या। तो ये सब चीज़ है जो दोस्तों हर एक चीज़ में जो तकनीक का जो यूज किया जा रहा है, जिसके माध्यम से हमें जिसका प्रयोग कर सकते हैं। आप इस तरह से पूरा क्वेश्चंस को लिखकर कंक्लूड, कंक्लूड कर सकते हैं दोस्तों। कंक्लूड करने के बाद है जो आपका आंसर करीब करीब पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नए वीडियो के साथ। अगर आपको ऐड होना है, ग्रुप हमेशा 10 दिन पे चालू हो रहा है दोस्तों, अगर आपको ऐड होना है तो आप ऐड हो सकते हैं। इसके लिए टेलीग्राम नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। 40 दिन आपको लगातार लिखना है, 40 दिन आपको लगातार लिखना है, आपके कॉपी पर ही रिव्यू होगा। अगर ऐड होना चाहते हैं तो ऐड हो सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।